जीवन में धन का लाभ और भाग्य का साथ मिल जाए तो ये समझिए हमारा जीवन बहुत श्रेष्ठता की ओर अग्रसर हो रहा है। और शायद इसी बात की परिकाष्ठा को सिद्ध करते हुए आज हम समझने वाले हैं शुक्राचार्य जी महाराज का जो ट्रांजिट हुआ है ठीक आपके एकादश भाव में कैसे ये आपके जीवन को लाभान्वित करा पाते हैं, इसी बात पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। 29 नवंबर सन 2023 का वो दिन होगा जिस दिन से लेकर के 25 दिसंबर तक यही शुक्रदेव महाराज आपके स्वयं जो एकादशेश हैं एकादश भाव पर ही स्थित होंगे। जब कोई ग्रह अपने स्वयं के घर पर उपस्थित होते हैं उस घर की मजबूती काफ़ी हद तक बढ़ जाती है, या यूं कहें ये अपने मूल त्रिकोण राशि पर आ रहे हैं जो कि 7 नंबर की राशि है, तुला राशि पर ही आ रहे हैं, जो कि धनु राशि से 11वें भाव पर इनका गोचर हो रहा है। इसका मतलब बैलेंस बना पाने की एक क्षमता आपके अंदर बहुत अच्छी हो जाएगी। किस परिप्रेक्ष्य से? आपके लाभ के परिप्रेक्ष्य से। इस समय पर कोई आर्थिक लाभ आपको प्राप्त करना है, जुट जाइए अपने कार्य में। आर्थिक लाभ का संचार इससे बेहतर कोई समय नहीं हो सकता, क्योंकि लाभेश लाभ भाव पर स्थित है। यही वो भाव होता है जो हमें सामाजिक दायरों से जोड़ता है, हमारे सोशल सर्कल को रिप्रेजेंट करता है। शुक्र एक ऐसा ग्रह हो गया जो प्रेम है, जो उमंग है, जो हमारी जो सौंदर्यता को प्रतीक करता है। इस समय पर हमें सामाजिक कार्यों के द्वारा हमें लाभ मिल सकता है या फिर उनके लिए कोई काम करने का हमें सुअवसर प्राप्त हो सकता है, अर्थात समाज से हमें लाभ की भी वृद्धि हो सकती है। एकादश भाव चूंकि मेरे ड्रीम है, मेरे डिज़ायर है, कुछ भी मेरे ड्रीम हो सकते हैं, मेरा कोई सपना हो सकता है, भाई आपका कोई सपना हो सकता है जिस सपने को प्राप्त करने के लिए आप दिन रात पीछा कर रहे हैं, परंतु किसी न किसी कारण से वहाँ पर विलंब, वहाँ पर बाधा की स्थिति बन रही है। ये समझिए कि शुक्राचार्य जी महाराज वहाँ पर उपस्थित हो गए हैं। एक मृत संजीवनी विद्या यदि किसी ग्रह के पास उपस्थित है, वो है एकमात्र देव मतलब दैत्य गुरु बृहस्पति के पास समाहित है। भगवान शिव शंकर की आराधना करके, कठोर तपस्या करके इन्होंने मृत संजीवनी विद्या को प्राप्त किया था। अर्थात कैसे भी मरे हुए प्राणी को भी जीवित कर देने की वो विद्या होती है, वो शक्ति होती है। और जब यही शुक्राचार्य जी महाराज आपके इनकम भाव पर जा रहे हैं तो इनकम की भी वृद्धि कैसे नहीं करेंगे, ये आपको स्वतः विचार करना है। दूसरी ओर जहां पर ये किस भाव के एक भाव और होता है, 2 नंबर राशि जहां पर है उस भाव के भी स्वामी होते हैं शुक्राचार्य जी महाराज। उस हिसाब से ये आपके षष्ठेश भी होते हैं। छठा भाव हमारे रोग का, हमारे ऋण का, हमारे शत्रु का और साथ ही साथ हमारे नौकरी का भी होता है। यदि आप नौकरी पेशा हैं तो ये समझिए इस समय पर लाभ की वृद्धि हो सकती है, चाहे वो इंक्रीमेंट हो या फिर आपके मनोनुकूल आपको जॉब मिल जाए या फिर कोई परिवर्तन की स्थिति बन जाए, ये तीनों ही संभव हो सकता है, क्योंकि छठे भाव के स्वामी का इनकम भाव पे जाना कहीं न कहीं लाभ को ही प्रदर्शित करता है।
हाँ, परंतु कुछ हमें चैलेंजिंग सिचुएशन भी आएंगे, लेकिन समझना यह है कि भाई यदि जीवन में चुनौती यदि नहीं है तो फिर वो सफलता किस काम का, वो लाभ किस काम का। लाभ के परिप्रेक्ष्य से आपके चुनौतियों का आपको अच्छा खासा परिणाम इस समय पर प्राप्त हो सकता है। अब शुक्र देवता जहाँ पर विराजमान है, हमने कहा कि वहाँ पर आपका बैलेंस बनेगा, आपका फोकस सबसे ज़्यादा रहेगा, आपका प्रेम रहेगा। किस, तो पता है आपको कि इस पूरे दरमियान आपको सबसे ज़्यादा प्रेम किससे रहेगा? आपको प्रेम रहेगा अपने इनकम के लिए। कैसे मैं जो अपनी इनकम बढ़ा पाऊँ, कैसे मैं जो मेरी कामना है उसको मैं बढ़ा पाऊँ, सबसे ज़्यादा आपका फोकस रहेगा, क्योंकि शुक्र है जहाँ प्रेम है वहाँ, ऐसा माना गया है। कई ज्योतिषियों का यह भी मानना है कि जब जब शुक्र देवता अपने मूल त्रिकोण राशि पर होते हैं तो करोड़पति अरबपति बनाने तक का संजोग बना जाते हैं। तो अब आपके मान लीजिए जन्म पत्रिका में भी ये स्थिति है, तब तो समझिए कि और अच्छी बात है, अन्यथा यहाँ पर गोचर का परिणाम तो आपको मिल ही रहा है। अपने लाभ प्राप्ति के लिए अग्रसित हो जाइए, कार्य कीजिए। एक उपाय आपको बताने वाले हैं, उस उपाय को करके आप इसी दरमियान कोई बहुत अच्छा लाभ आप प्राप्त कर पाएंगे। दूसरी ओर ऐसा भी माना जाता है कि जब तक हमारा भाग्य का साथ हमें प्राप्त नहीं होता, देखिए आप और हम निरंतर मेहनत करते हैं अपने कार्य को आगे बढ़ाने के लिए, कभी दिन रात प्रयास करते हैं, कभी अपने संघर्षों को जीते हैं, लेकिन फिर भी यदि परिणाम हमारे अपेक्षित परिणाम हमारे अनुकूल नहीं होते, हमें बहुत बुरा लगता है। हम अपने आप को दोषी मानते हैं, कभी ग्रहों को दोषी मानते हैं, लेकिन जिस पल आपको ऊपर वाले का साथ मिल जाए, आपको आपके परमात्मा, आपके इष्ट कृपा आपको जिस समय पर मिल जाती है, ये समझिए वही तो है आपका भाग्य। और इसी कारण से इस शुक्र को दृष्टि प्रदान करने के लिए, मतलब धन के स्वामी को भाग्य की दृष्टि प्रदान करने के लिए ही हमारे परमात्मा ने भी इस समय पर देवगुरु बृहस्पति, जो कि आपके पंचम भाव पर चल रहे हैं, इस बात को मत भूलिएगा। पंचम भाव पर देवगुरु बृहस्पति का गोचर पिछले काफी दिनों से हो गया है और अप्रैल 2024 तक ये रहेंगे। अब ये बहुत कम समय होता है, ये पहली बार ये एक ऐसा समय आ रहा है इस ट्रांजिट के दौरान में कि गुरु देवता ने साक्षात अपने सामने 180 डिग्री के, के अंतराल में बैठे हुए शुक्राचार्य को पूर्ण दृष्टि से देखा हो। और साथ ही साथ एक तरफा यहाँ पर प्रेम नहीं है, प्रेम ऐसा है कि शुक्र देवता ने भी देवगुरु बृहस्पति को दृष्टि दिया। दो गुरुओं का आपस में दृष्टि संबंध, एक देवगुरु है, एक दैत्य गुरु है, एक भाग्य के स्वामी है, एक धन के स्वामी है। तो इस कारण से इस टाइम पर भाग्य से ही धन की भी वृद्धि हो सकती है। आपके संतान संबंधी कोई प्रॉब्लम है, वहाँ पर प्रॉब्लम में कोई कमी आ सकती है या आप एक अच्छा निर्णय ले सकते हैं। धन प्राप्ति के दृष्टिकोण से या फिर कहीं पर आपने पैसे लगाए हैं, वहाँ पर प्राप्ति के दृष्टिकोण से ये गोचर आपके लिए अनुकूल होगा।
पंचम भाव मेरी बुद्धिमत्ता है, मेरा ज्ञान है, मेरा निर्णय क्षमता है, तो इस कारण से मेरे निर्णय के द्वारा, मेरे ज्ञान के द्वारा मैं अपने धन की अभिवृद्धि करा पाऊंगा, मैं अपने धन को आगे बढ़ा पाऊंगा। चूंकि शुक्र का संबंध हमारे परिवार से होता है और सप्तम जो राशि होती है वो भी एक बैलेंस बनाने वाली राशि होती है, इसलिए अपने परिवार में भी इस समय पर आप बैलेंस बना पाएंगे। क्या मुझे करना है, कैसे क्या करना है, क्या नियोजित करना है, ये सारा कुछ आपके अंदर आने वाला है। इसी दरमियान पे आप ये समझ लीजिए। अब कैसे इस गोचर में हम और ज़्यादा लाभ ले पाएँ। देखिए, स्वभावतः यहाँ पर स्थिति बहुत अच्छी बनी हुई है, लेकिन स्वभावतः देवगुरु बृहस्पति के कहीं ना कहीं शत्रु माने गए हैं शुक्राचार्य जी महाराज को। इस कारण से आपको उपाय भी कर लेने चाहिए जिससे ये बात फिक्स हो जाए कि आपको लाभ, आपको इनकम मिलेगा ही मिलेगा। शुक्रदेव यहाँ पर बैठे हैं। करना क्या है, इलायची लेकर के आएंगे। जो इलायची होता है एक सौ आठ की संख्या में इसे गिन लीजिए और शुक्रवार के दिन सुबह के समय पर घी में डुबा डुबा करके उसकी आहुति कर दें ओम सुम शुक्राय नमः के मंत्र के साथ में। होगा क्या, इससे शुक्र, शुक्र की कृपा मिलेगी और आहुति से और उस मंत्र के जाप से धन की भी वृद्धि होगी। एकमात्र हवन करने से हमारे घर में एक पॉजिटिव वातावरण आएगा और इलायची का सुगंध जिस प्रकार से सब तरफ फैलता है उसी प्रकार से आर्थिक सुगंध जो आपके जीवन में जो बनी हुई है वो सब तरफ फैलेगी। या कहीं किसी प्रकार से कोई बाधा जुड़ी हुई है हमारे धन को लेकर के, उस बाधा से भी आपको विशेष रूप से मुक्ति आपके परमात्मा, आपके इष्ट कृपा से जरूर प्राप्त हो पाएगी। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।